साथियों, राम राम, सत श्री अकाल, आदाब, कैसे हैं आप सभी लोग? दोस्तों आपको फार्मूला मिल गया होगा, आपने एक वीडियो देखी है अब से पहले, अभी उसको समझाने वाला हूं मैं। अभी मार्क्स आप किस तरीके से निकालेंगे, बड़ा ही प्यारा तरीका है दोस्तों, आसान शब्दों में लेके आ गया हूं। आप रिजल्ट कैलकुलेट करके अभी देख दें और जो भी रिजल्ट में आपके मार्क्स बनेंगे वो मुझे कमेंट में चाहिए भाई। और वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक करो, आपको सबसे पहले अपडेट हम पहुँचाते हैं। और एक स्पेशल thank you उन सभी दोस्तों के लिए जो हमारी वीडियो पर आते ही सबसे पहले कमेंट करते हैं। आज मैं देखना चाहता हूँ कि कौन सबसे पहले कमेंट करेगा। ये आप जो भी जिन दोस्तों ने हमें कमेंट किया है फर्स्ट कमेंट सर, उनके लिए thank you भाई, लव you all. चलिए अब हम बात करते हैं हमारे फार्मूले के लिए। दोस्तों फार्मूले का नाम मैंने हरियाणवी फार्मूला दे दिया है, ठीक है, haryana board ने फार्मूला दिया है। आपको बता दूं कि इसमें क्या है कि इस फार्मूले में जो वेटेज है, इस फार्मूले का नाम है 30 10 60, 30 10 60 फार्मूला है अपना, है ना, 30 10 एंड 60% का फार्मूला है। मैं आपको बता दूं कि टेंथ क्लास के जो मार्क्स का परसेंटेज लिया जाएगा, हिस्सा लिया जाएगा, वो सिर्फ लिया जाएगा 30%, और इलेवेंथ का तो मिनिमम कितना 10%, और 12th class का मैक्सिमम लिया जाएगा। यानी आपको लॉस हुआ ही नहीं है भाई, बॉस मौज होगी आप लोगों की सीरियसली, क्योंकि इंटरनल और प्रैक्टिकल में मार्क्स आपके हमेशा फुल लगते हैं। हाँ, ये ज़रूर कहा है बोर्ड डायरेक्टर ने कि हमारे जो ये प्रैक्टिकल्स और ये जो हुए हैं इनमें ऑब्जर्वर की ड्यूटी लगती है, तो इसमें कोई आनाकानी करने की बात नहीं है, ये फार्मूला सही है, ठीक है। वो खुश है कि कहते हैं इनमें कोई गड़बड़ नहीं हुई है। चलो ठीक है भाई, मेरे को ये लगता है आप लोगों की चांदी होगी, आप लोगों की मौज होगी है भाई। चलो अब फार्मूला रिजल्ट निकालने का तरीका देखो भाई। आपको इसमें क्या है कि अपने को कोई कंफ्यूजन नहीं है, कोई सब्जेक्ट सेलेक्ट नहीं करना, कुछ और सेलेक्ट नहीं करना। आपको क्या करना है, तीनों क्लासों के मार्क्स पता होने चाहिए, कितने आपके आए हैं, कितने टोटल नंबर का आपका पेपर था, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल मान लो आपका टेंथ क्लास में नंबर आए हैं वो 450 मार्क्स आए हैं आपके, टोटल होंगे ना आपके पास में, वो देखेंगे 450 आए हैं मान लो 500 में से। कुछ एक बच्चों के पास एडिशनल सब्जेक्ट भी होता है, तो वो ध्यान देंगे कि अगर उनके जो भी नंबर आए होंगे, मान लो 520 आए हैं 600 में से, तो 520 बटा 600 कर देंगे, उसको आप 30 से गुणा कर दीजिए, ठीक है। जैसे मैंने 450 बाई में 500 है, उसको 30 से गुणा कर दिया, मल्टीप्लाई कर दिया, और कैलकुलेशन आप खुद करके देखेंगे, मैंने निकाल के रखा हुआ है, आप लोग समझ लेंगे भी आपके जो भी नंबर आए आए नंबर बाई में टोटल नंबर कितने हैं, उसको 30 से मल्टीप्लाई कर दो, आपको एक नंबर मिलेगा, उसको लिख के रख लो। जैसे मैंने यहाँ पे लिख के रखा हुआ है 27, 27, ये आपके मार्क्स आए हैं, यानी 30 में से आपके कितने नंबर आए हैं भाई, 27 आए हैं। इसका मतलब ये होता है आगे वाला है आपका 10% का हिस्सा होता है। 10% का मतलब अब देखिए, जैसे आपके मान लो 400 नंबर आए हैं 500 में से। तो 400 डिवाइडेड बाय 500, इसको मल्टीप्लाई करना आपने 10 से, गुणा करना है 10 से, काटा मैंने, मेरे को एक छोटा सा नंबर मिल गया, कितना मिल गया, 8 मिल गया, ठीक है। यानी आपके 10 में से नंबर आए हैं 8। अब चलो आगे बढ़ते हैं। आगे अब इसको बड़े ही प्यार से समझना पड़ेगा आपको, कारण क्या है। देखो आपको असेसमेंट पता होगी, या तो ज़्यादातर बच्चों को पता होगी आपकी असेसमेंट कितनी लगी हुई है, नहीं तो ज़्यादातर मैं आपको बता दूं चिंता करने की कोई बात नहीं है। मैंने एक एवरेज वेटेज ले ली है, इससे कम नंबर शायद ही आप किसी के लगे होंगे। ज़्यादातर बच्चों के 20, 19, 18, 17, 16 भी लगते हैं। ज़्यादा से ज़्यादा मतलब क्या होता है कि कम से कम नंबर लगे होंगे तो वो आपके 14 नंबर लगे होंगे भाई, चिंता ना करो, ठीक है। तो आप एक एवरेज निकाल सकते हैं। मैंने एक मीडियम बच्चे का रिकॉर्ड लेते हुए ये निकालने की कोशिश की है। तो आपके कितने नंबर आएंगे, 20, 18, 18, मान लो इंग्लिश है, इंग्लिश में आपकी सिर्फ इंटरनल होती है, 20 नंबर की होती है, आपके 18 भी हो सकते हैं, 19, 17 जो भी है वो लिख लेना, ठीक है। आपको समझा रहा हूँ मैं। यहाँ पे मान लो फिजिक्स है, फिजिक्स में आपकी 20 की इंटरनल होती है, 20 की प्रैक्टिकल होती है भाई। तो ये आपका क्या हो गया भाई, यहाँ से अगर आप देखेंगे तो 20 प्लस 20 का है, टोटल 40 होते हैं। 40 में से आपके टोटल कितने लगे हैं आप खुद देख सकते हैं। जैसे 18 और 18 है, ठीक है, आप लोग समझ लेंगे इसको, ठीक है। मैं लिख रहा हूँ भी इनके 18 18 आए हैं आपके। और केमिस्ट्री में भी ऐसा ही होता है फिजिक्स के जैसा, 20-20 की होती हैं आपकी प्रैक्टिकल और असाइनमेंट और असेसमेंट सॉरी। तो 18 18 नंबर मैंने मान लिया आपके आए हैं, तो 18 प्लस 18 आप लोगों ने कर दिया, ठीक है। मैथ है, मैथ में सिर्फ इंटरनल होती है आपकी, 18 आए। सब्जेक्ट और भी कुछ और हो सकते हैं भाई, जिनके जो सब्जेक्ट हो वो समझ लेना। म्यूजिक है, फाइन आर्ट है, पॉलिटिकल साइंस है, ज्योग्राफी, जो भी है यार, समझदार हो, इतने एक तो इंटेलिजेंट हो तुम लोग, बेइज्जती मत करवाना तुम लोग। जैसे वो मीम बनी ना टेंथ वाले बच्चों के लिए, वो मत करवाना यहाँ पे बेइज्जती। तुम अच्छे बच्चों की तरह सबूत दो मुझे, और मुझे मार्क्स कमेंट में चाहिए तुम लोगों के कितने बने हैं, ये बात जरूर ध्यान रखना। जैसे मान लो, या फिर आपके पास में पांचवा सब्जेक्ट हिंदी होगा, हिंदी नहीं तो आपके पास में मान लो कंप्यूटर साइंस है, तो मैं कंप्यूटर साइंस है तो उसके नंबर लिख लिए, मान लो अठारह अठारह बीस में से तो अठारह लगे हैं और चालीस में से छत्तीस लगे हैं, तो टोटल आपके जो भी बनेंगे वो आप देख लेंगे। टोटल साठ नंबर का हो गया, यहाँ पे चालीस का आपका पेपर होता है। हिंदी में अस्सी का पेपर होता है, बीस की असेसमेंट होती है, मान लो अठारह लगे। मैंने यहाँ पे क्या किया, आप सारे जो भी सब्जेक्ट वाइज यहाँ पे अलग अलग बच्चे होंगे, सभी का लिख पाना मुश्किल होता है भाई। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा मान लो आपकी सारी, पहले तो आप क्या करेंगे, जो भी इंटरनल आपकी आई है वो लिख लो, कितनी आई है, एक सौ बासठ बटा में एक सौ अस्सी। एक सौ अस्सी क्या है, टोटल इंटरनल है। अगर किसी की सिर्फ ही क्या है पांचों के पांचों सब्जेक्ट ऐसे है जिसमें कोई प्रैक्टिकल ही नहीं है, तो आपके टोटल बीस पंजे सौ हो जाएगा भाई, ठीक है। तो वो आपका उसी हिसाब से आप वेटेज निकाल लेंगे। आपकी कितनी असेसमेंट आई है डिवाइडेड बाय टोटल असेसमेंट कितनी है, उसको साठ से गुणा करना है।
परसेंटेज परसेंटेज के चक्कर में ना पड़ो तो मैं डायरेक्ट फार्मूला दे रहा हूँ। तो इसको मैंने काटा और मेरे पास कितना आया, 54 आया, ठीक है। इसको भी मैंने नंबर को नोट कर लिया। अब क्या बात है, अब भी रिजल्ट तैयार है। कैसे, देखो यहाँ पे क्या है, आपका टेंथ वाला मिला था 27 8 और यहाँ पे ये मिल गया मेरे को चौवन, ठीक है। तो तीनों को जोड़ दो, 27 8 और चौवन जोड़ दिया, 89 आ गया भाई, ठीक है। 89% आपका क्या आ गया है भाई, फाइनल रिजल्ट आ गया। ये आपके मार्क्स आने वाले हैं, ठीक है। और परसेंटेज, पहले तुम परसेंटेज समझो यार, बाकी मार्क्स कैसे लगेंगे वो एक फुली ऑटोमेटेड सॉफ्टवेयर से होगा। आपको मैं बता दूं 28 तारीख से आपके रिजल्ट स्कूल अपलोड करना शुरू कर देगा। तो जिन बच्चों के आपसे एक हिदायत भी है कि अब आपने इलेवेंथ के मार्कशीट अगर आपके पास हो तो उसको निकाल लें, टेंथ की भी मार्कशीट की एक फ़ोटोकॉपी करवा लेंगे तो ज़्यादा बेटर है, टेंथ इलेवेंथ की। अच्छा ठीक है, अगर आप आपने उसी स्कूल में पढ़ रहे हो तो तो ज़रूरत होगी नहीं, बाकी बच्चे अपनी डीएमसी वगैरह निकाल के टेंथ की इलेवेंथ की वो निकाल के तैयार रखना भाई, क्योंकि उसका हो सकता है आपको फ़ोटो भी खींच के भेजना पड़े, हो सकता है आपको स्कूल में जाके वो जमा भी करवाने पड़े, क्योंकि भाई मेरे जैसा बंदा कब कंप्यूटर में चढ़ाएगा आपके नंबर, जब हमारे पास आपके नंबर होंगे दोस्तों। तो चलिए दोस्तों मिलेंगे नई वीडियो में, और अगर आपको लगता है कि सर आप हमारे डाउट रह गए हैं तो मुझे कमेंट कर देना कि सर लाइव आ जाओ, लाइव आने की कोशिश करूंगा आज शाम तक, ताकि आपके कोई सवाल छूट गए हैं तो उन लोगों के जवाब दे दें। आपको पता है थोड़ा सा आ, मुझे पता है, हाँ दूसरी बड़ी बात ओपन वालों का एक यहाँ पे जिक्र करना ज़रूरी था। ओपन वाले बच्चे भाई, ओपन वालों का कोई क्राइटेरिया तो आया नहीं है, लेकिन फिर भी लाइव आके आपसे बात करने की कोशिश करेंगे दोस्तों। मिलते हैं नई वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।